अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो आज हम पढ़ने वाले हैं MeRcY। MeRcY is a short poem and it has been written by William Shakespeare. William Shakespeare ने एक प्ले लिखा, tragic play, Merchant of Venice. The Merchant of Venice में से समराइज करके ये लाइन जो है यहाँ पे आपको दिया गया है। तो मैं बताना चाहता हूँ कि मर्चेंट ऑफ the Venice में स्टोरी क्या है। मर्चेंट ऑफ the Venice में जो मैंने यहाँ पे कुछ लिखा है ये है साइक्रोक्स, इसमें विलन, एंटोनियो हीरो, बसोनियो इसका फ्रेंड, पोर्शिया जो है बसोनियो ये इसे लव करते थे। और ये ऐसा स्टोरी है कि साइक्रोक्स जो है एक विलन है, बहुत ही बुरी तरीके से वो लोगों से ट्रीट करते थे। उसके दिल में MeRcY नहीं थे, MeRcY यानी कि दया उसके दिल में बिल्कुल नहीं थे। वो एक जीव थे और जीविस क्या करते हैं, क्रिश्चियन से नफरत करते थे और वो क्रिश्चियंस को पैसा उधार देते थे एंड बहुत सारे इंटरेस्ट पे वापस लेते थे। और एंटोनियो को ये बात पसंद नहीं थे क्योंकि वो लोगों को मिसयूज़ करते थे, एक्सप्लॉइट करते थे और एंटोनियो जो है लोगों को फ्रीली पैसा देते थे और बिना इंटरेस्ट वो उनसे वसूल करते थे। तो साइक्रोक्स और एंटोनियो में नहीं बनते थे, वो आपस में दुश्मनी थे। और फुल स्टोरी बहुत ही लंबा है, तो इतना ही है कि साइक्रोक्स जो है बहुत ही ख़तरनाक एक आदमी है जो किसी के ऊपर रहम नहीं करते हैं। तो MeRcY क्या है, अब आइए हम जानते हैं। Act of mercy are giving of alms, यानी कि दया दिखाना, लोगों पे रहम करना, लोगों के साथ अच्छा बर्ताव करना। आर गिविंग ऑफ आर्म्स, ये आर्म्स की तरह है जो आप आर्म्स लोगों को देते हैं। आर्म्स होता है offer freely to poor people, आप किसी पुअर पीपल को दान देते हैं, पैसे का, पैसे से मदद करते हैं, उनको आम कहते हैं। तो MeRcY भी लोगों को MeRcY यानी कि से पेश आना, ये भी एक आम है। आर्म्स। केयर ऑफ सिक यानी कि जो बीमार है उनकी केयर करना, एंड रिफ्रेनिंग फ्रॉम हार्मिंग और उनको नुकसान से बचाना, स्टॉप करना, और पनिशिंग एनिमीज, एनिमीज को पनिश करना, and peoples in one's power और जो लोग पावर में है उनसे दूर रहना, उनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना। This virtue has been laid down in all religious, और ये अच्छी जो गुड डीड्स है सभी, सभी रिलीजन्स, रिलीजियस जो है फॉलो करते हैं। The nature and importance of mercy are summed up in the following extract from the Merchant of the Venice. तो Nature and importance of mercy. MeRcY क्या है, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, ये सम, सम अप किया है मर्चेंट ऑफ the Venice में से लिया गया कुछ पॉइंट्स यहाँ पे आपको दिया गया है। The quality of MeRcY is not strained. जो MeRcY है लोगों के दिल में ये स्ट्रेंथ नहीं है, यानी कि ये फोर्सफुली यानी कि किसी के दिल में हम नहीं डाल सकते। जो MeRcY है वो खुदा लोगों के दिल में उतार देती है। As like a gentle breeze, gentle rain, it dropped as a gentle rain and, uh, from heaven. ये जेंटल रेन यानी कि जैसे आसमान से बारिश बर-, बरसता है, उसी तरह से ये दया भी इसी तरह से लोगों के दिल में आ जाते हैं। Upon the place beneath is it is twice blessed, यानी कि इसका मतलब क्या है कि upon the place beneath it is twice blessed. MeRcY is tender and noble feelings which must spring from one's heart. यानी कि ये एक बहुत ही नाजुक, बहुत ही नोबल फीलिंग है, बहुत ही अच्छा फीलिंग है जो किसी के भी दिल में स्प्रिंग कर जाते हैं, जिस किसी के दिल में उत्पन्न हो जाती है, पैदा हो जाती है। It blessed him and gives him that and him that takes. It blessed him and gives him that takes. आ, और ये MeRcY जो है उसको ब्लेस करते हैं, उसके अंदर जो चीज़ें हैं उस, उसको खुदा जो है उसको अता करती है। एंड हिम that takes, और ये खुदा जो है किसी के दिल में देता है और किसी के दिल से वापस यानी कि ले भी लेता है, ऐसा चीज़ है। It is the mightest in the mightest, ये बहुत ही माइटेस्ट है, स्ट्रॉन्गेस्ट है, स्ट्रॉन्ग में से स्ट्रॉन्गेस्ट है, माइटेस्ट में से माइटेस्ट चीज़ है ये MeRcY। It becomes the throned monarch better than his crown. जो राजा हुकूमत करते हैं, तख्त पे बैठते हैं, ये उस क्राउन से भी बेटर है। क्या? MeRcY। The throned monarch better than his better, better than his crown, his scepter shows the force of temporal power. Scepter होता है अथॉरिटी। जो भी हुकूमत करते हैं, जो भी राजा जो है रूल करते हैं, उनकी जो पावर है वो टेम्पोरल पावर है। उनकी जो पावर है यानी कि फना होने वाली पावर है, जो ज़्यादा देर नहीं रहता। The attribute to awe and majesty wherein doth sit the dread and fear of kings. कहते हैं कि और जो जिस किंग्स के दिल में ये दया हो, अगर if a king's power seems, if a king have MeRcY in his heart, It seems most like he a king's power seems most like God power when the kings mixes mercy with justice. अगर एक किंग जो है अपने दिल में जस्टिस और MeRcY को मिक्स करके हुकूमत करते हैं, उसकी शासन जो है, उसकी हुकूमत जो है, उसकी रूल जो है, यानी कि गॉड रूल की तरह हो जाते हैं, जैसे कि खुदा जो रूल करते हैं उसकी तरह हो जाते हैं। But mercy is above the scepter's sway, it is enthroned in the heart of kings. और ये MeRcY जो है सभी चीज़ों से यानी कि एबो है, सभी चीज़ों से ऊपर है, सभी पावर से, सभी पावर जो रूल करते हैं उन सबसे ऊपर है। It is enthroned in the heart of kings. और ये किंग्स के हार्ट में रहता है। किंग्स यानी कि जो राजा है, जो रूल्स करते हैं, उसके दिल में ये MeRcY रहता है, और जिसके दिल में MeRcY रहता है then his rules become the rule of God. It is attribute to God himself. ऐसा लगता है कि खुदा जो है खुद हुकूमत कर रहा है अगर किसी राजा के दिल में दया होगा, MeRcY होगा। And earthly power though then shows like God, uh, God. And if there is a mercy in the heart of a king, then his power is uh, most uh, like the power of a God, the rule of a God. When mercy season justice, और यही कहते हैं कि जब जस्टिस और MeRcY जब मिक्स होता है किसी भी राज्य के हुकूमत में, then then he become the most mightiest king in the world, and it seems that God himself rule uh, in the form of king. ये है तो MeRcY को पावर से बड़ा दिखाने की कोशिश किया है विलियम शेक्सपियर ने, और MeRcY जो है बहुत ज़रूरी है अगर किसी भी राजा को हुकूमत करना है। तो इस पोएम में हमने ये पढ़ा। That's all for today. Thank you.